पास्टर लीडर्स आपका स्वागत है हम करने वाले हैं हम लोग करने वाले सबसे महत्वपूर्ण एक ऐसे प्रशिशन को जो कि आधारी थे कलीसिया के एक सत्र के आधार पर हम तो इस सत्ते के तहट तक पहुंच चुके हैं कि हमें उद्देश प्राप करना है और इसको स्प रीति से समझें और जिसमें कम तना हो वगेरा वगेरा और ऐसे ही बातों को हमने पिछले प्रशिशन में लिया है आज हम देखने वाले है कलीसिया के उद्देश के लिए बाइबल के आधारी सिद्धान्त कौन से है हमें ये उद्देश कहा प्राप्त होते है वचन मैसे औ बाइबल यसी धानत ये परियोर्टित की जा सकते हैं और इस अंतराल की सभी बाते जैसे की संस्कूरूतिया या फिर समय का बदलाओ या फिर ऐसे ही जीवन की गमिया परन्तु बाइबल ये उद्देश ये हमेशा ये सभी प्रकार के समय या सभी बातों को ले लेते हैं जिस में भ्हाषाए और संस्कूरूतिया भी शामिल है ठीक है तो आईए इसकी ओर चले हम लोग को पाते हैं पाँच उद्देशों को दो वचनों में से महान आग्या और मुखे आग्या महान आग्या और मुखे आग्या अगर आप अपने नोट्स को मेरे साथ देखे मुखे आग्या ये कहती है, मति अध्या 22 में से तु प्रभू अपने परमेश्व से अपने सारे मन, सारे प्राण और सारी बुद्धी से प्रेम रखना, ये शुय किसी को बता रहा था, ये सबसे मुख्य आग्या है और दूसरी ये आग्या है, अपने पडोसी को अपने समान प्रेम रख अपने पड़ोसी को अपने समान प्रेम रख सारी भवशवानिया और सारी शिक्षाए इन दो बातों में समेटी गई है दो बाते देखते प्रभू अपने परमिश्यों से प्रेम कर अपने सारे मन से और अपने पड़ोसी को अपने समान प्रेम कर अगर आप वचन के तुम जाओ और चेले बनाओ जबकि तुम संसार में जाते हो चेले बनाओ पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नाम से तुम उन्हें बबतिस्मा दो और जो कुछ भी मैंने तुम्हें आज्या मानना सिखा है उन्हें भी तुम सिखाओ तो आपको जाकर चेले बनाना है उन्हें शिक्षा देना है तो आईए हम इसकी ओर बढ़े और इनी उद्देशों के द्वारा आप सीखते है मुख्य दो प्रश्णों के उत्तरों को कलीसिया क्या करने के लिए बुलाई गई है और कलीसिया क्या बनने के लिए बुलाई गई है कलीसिया क्या करने के लिए बुलाई गई है और कलीसिया क्या बनने के लिए बुलाई गई है आई आरम करें कलीसिया के लिए 5 उद्देश पहली बात तू प्रभू अपने परमेशों से सारे मन से प्रेम कर आप इसे लिख लीजिए ये आराधना है ये आराधना है प्रभू को रिदे से प्रेम करना अपने सारे मन और शक्ती से प्रेम करना परमेशों को जिवन का सबसे भेतर देना औ और पनमेश्वर को आपके जीवन के सभी प्रार्थ मिक्ताओं को देना और ये आराधना है ये उस प्रश्ण का उत्तर देता है मेरे जीवन की आराधना को कोन लेगा मेरे जीवन का मुख्य केंद्र कोन होगा प्रभु को अपने संपुन रिदे से प्रेम करना ये आराधना ह और दूसरी बात ये है, सेवकाई, क्रिपिया ऐसे लिख लीजे, अपने पडोसी को अपने समान प्रेम कर, ये ही सेवकाई है, अपने पडोसी की सेवा की बगिर आप उनसे प्रेम को नहीं कर सकते है, सेवा की बगिर आप प्रेम को प्रगट नहीं कर सकते, येशु ने कहा, म तुम्हें करता हूँ तुम्हें वो करना होगा प्रभू होकर भी तुम्हारे पैरों को धोता हूँ तो तुम्हें भी एक दूसरे के पैरों को धोना है और दूसरों के भी सेवकाई और सेवा ये तो एक कुदेश है जो प्रभू ने एक व्यक्ति और कलिसया को दिया है तो हम सूसमाचार की गोशना करो, यही सूसमाचार है, सूसमाचार लोगों को जाकर परमिश्व के प्रेम की विशे में बताना है, लोगों को मेल मिलाप की खबर की विशे में बताना है, सूसमाचार, फिर वो कहता है उन्हें पिता पुत्र, पवितरात्मा के नाम से बप्तिस्मा जब आप किसी को बप्तिस्मा देते हैं आप उन्हें प्रभू येशु मसीही के मृत्यु और पुनुर्थान के साथ परीचे कराते हैं और यही तो बप्तिस्मा का अर्थ है लेकिन जब आप एक कदम आगे जाते हैं बप्तिस्मे का अर्थ मसीह के साथ में अपनी पहचान है येशु एक सीर है वो स्वर्ग में है उसकी देह पुर्थवी पर है आप स्वर्ग के उस सीर को जान नहीं सकते है जब तप पुर्थवी की देह को आप न जान ले और इसलिए आप संगती में आते है और स्थानिय कलीसिया का हिसा होते है और आप स्थानिय कलीसिया के संगती क में उन्हें रखना नंबर चार लिख लिजिए संगती मिवांच पांचाउब उद्देश जो प्रभु नुकर और अनुश्यासित होने वाले है अगर आप विद्यारति है मसीह की शिक्षाउं के अगर प्रमिर्श्व की आत्मा आपको पुर। सत्य क्यों ले जाती है तो आपको उसकी विशे में अनुशासित होना होगा और कलीसया को इसलिए बुलाया गया कि वो चेलों को बनाया अनुशासित करके लिख लीजे शिशिता लिखे शिशिता पांचवा उद्देश जो प्रभुने कलीसया के लिए रखा है और हर एक व्य है इन पांच उद्देशों के लिए क्या हमने इन सभी को वश्नों में से ऐसे ही उठा लिया है या ऐसे ही जानना या किसी के विचार है मुझे ने लगता क्योंकि तीन परिस्तित्य मालूम परती है जहां ये पांच उद्देश निशित तोर से उसके करीबी है और लगू क वो तो लगातार चेलों को बता रहे थे परमेश्वर की आत्मा के विशे सत्य की विशे में और बता रहे थे भाविश्य की विशे फिर वो यहन ना सत्रा में वो ये प्रातना करता है देखिए वचन्चार कहता है मैंने पृत्री पर तेरी महिमा की है ये आराधना है मैंने सुवर्ग के परमिश्वर्ग के विशए में प्रगट करता है और वचन आठ कहता है क्योंकि जो बाते तुने मुझे पहुचा दी मैंने उन्हें पहुचा दिया पतरस बात में इस्शु को बोलता है कि हम खाजाएंगे तुम्हारे पास तो अनकल के जी उनके वचन है और यही तो शिशिता है यह शिशिता है वचन बारा कहता है जब मैं उनके साथ था तो मैंने उनकी रक्षा की चोकसी की जब मैं उनके साथ में था तो मैंने उनकी चोकसी और उनकी रक्षा की और यह तो संगती है ख्याल रखना सूधी रखना संत् तब इशु ने कहा कि तुमारा मन व्याकुल ना हो उसने कहा कि दुखी ना हो अगर मैं जाता हूँ तो परमिश्वर का आत्मा तुमारे पास में आएगा और मैं तुम्हें अनात ना छुड़ूंगा तो हम संगती देखते हैं जहाम एक दूसरे की सूधी रखते हैं और फिर कर रही है कली से इसे कर रहे है वे प्रवितों की शिक्षा में लौलिन हो गए और ये तो शिशता है और संगती हाँ अगर ये संगती है और रोटी को तोड़ना और सभी विश्वासी एकत्रित होना और जैसी जिसकी ज़रूरत होती थी वैसे ही वे दिया करते थे ये सेवक और प्रतिदिन प्रभू उनमें जोडते गया जब वे उधार को पाते थे ये सुसमाचार है तो आरम की कलीसिया में बिल्कुल उसके पश्यात कलीसिया को वे पांचो उद्देश्यों मिले और फिर वे आगे बढ़े इसे कारे में लाकर आप इफिसी और चौथा अध्या 11 से अगर आप इफिसी और चौथा अध्या देखते वचन 11 से 16 तक परमिश्यों ने कुछ को कुछ को प्रेरित कुछ को भविश्वक्ता प्रचारक पास्टर और शिक्षक की वे तयार करे ताकि वे कलीसिया के कारियों को कर सके और यही तो सिवकाई है और यही तो सिवकाई औ जबकि हम सबके सब विश्वास और परमिश्यों के पुत्र के पहिचान में एक न हो जाए यह शिश्टा है जब आप वचन को देखेंगे आप पांचों को पाएंगे उद्देशन को मेरा क्यार्थ है मेरा कहना है यह किसी की कलपना नहीं है यह ऐसा नहीं है कि पांच देखेंगे आराध्णा तु प्रभू अपने परमिश्यों को मन से प्रेम कर और संगती पिता पुत्र पवित्रात्मा के नाम से उन्हें बब्बतिस्मा दो सेवकाई अपने पड़ोसी को अपने समान प्रेम करो शिश्यता उन्हें आग्या मनना सिखाओ और अंतताहा तु समाचार को फैला दो उन्हें बताओ ठीक है और इसी लिए तो कलीसिया का अस्तित्व है मेरी और आपकी कलीसिया क्यों अस्तित्व में है बंद करने के पिछे का कारण क्या हो सकता है ये पांच कारण है पहली बात कलीसिया अस्तित्व में प्रभू के उपस्तिति का आ तो इसलिए लोग आराधना के लिए इकटे होते हैं दरसल हम हफते में एक बार इकटे होते हैं परन्तु उन दिनों में आरम के कलीसया में हर एक दिन वे मिलते थे और वे परमेश्यों की आराधना करते थे और एक दूसरे की सेवा करते थे और दूसरी ये बात है हमारा अस्त प्रिषाओं को और मेल मिलाप को जहाँ वो कहता है कि तुम मेरे गवाव होगे यहुदिया, सामरिया, यरुशलम और संसार के अंतक नमबर तीन और आप इसे लिख सकते हैं नमबर तीन, हम अस्तितों में कली से आस्तितों में पर्मेशर के परिवार को समाविष्ट करती है, कली से आस्तितों में पर्मेशर के परिवार को समाविष्ट करने के लिए, यह है यही तो है संगती, एक दूसरे को साहिट करने के लिए, एक दूसरे को बनाने के लिए, कि ए हम इसलिए अस्तितों में हैं कि हम प्रभु के लोगों को शिक्षित करें हम प्रभु के लोगों को शिक्षित करने के लिए अस्तितों में है हम इसे शिश्यता कहते है और परिपक्वता ही इस खेल का मुख्य अंश है परिपक्वता ये कैसी बात है जिसमें हम चाते कि लोग आ जाए। वे परिवार में तो जन्में हैं, लेकिं हम चाहते कि वे बड़े हो जाए, वे उन्नत हो जाए। आपने स्वेचन को सुना है। कलिस्या का स्थित्व वहां के लोगों को उन्नत करने के लिए सेवकाई के लिए कलिस्या का स्थित्व लोगों की सिवा के लिए और लोगों के दोरा संसार की सिवा के लिए है तो नमबर पाच है प्रभू के प्रेम का प्रदर्शन करना क्या मैं इन सभी बातों को फिर से दो शीट करना और नमबर पाच परमेश्वर के प्रेम का प्रदर्शन करना अगर आपके पास में कोई प्रशन है या कोई कमेंट है आप उसे कमेंट के सेक्षन में लिख सकते हैं या आप मुझे लिख सकते हैं मैं जानना चाहता हो कि आप इन पांच उद्देशों के लिए आप तुरंती क्रिया मिलाए अगर आपके पास कोई प्रश्णा है मैं आपके लिए यहाँ हूँ जल्द ही मिलेंगे